तो दोस्तों जैसे कि ये मुर्गी बैठी है अंडों के ऊपर अंडे हैच के लिए, ये बिल्कुल सही तरीके से बैठी है, बिल्कुल बढ़िया तरीके से, क्योंकि आपने, मैं दिखा दूं आपको, इसका जो है कहीं पर भी अंडे जो है आपको नहीं दिख रहे होंगे। ये मुर्गी जी इस तरीके से बैठती है मुर्गी अंडों के ऊपर अंडे हैच के लिए, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सारे अंडों को जो प्रॉपर जो है बिल्कुल इक्वल में उसे जो है टेम्परेचर मिलेगा और ह्यूमिडिटी बराबर मिलेगी। तो ऐसे रिजल्ट होते हैं ज़्यादा अंडे हैच करने के जो रिजल्ट, बच्चे निकलने के जो रिजल्ट होते हैं वो ज़्यादातर होते हैं, अच्छे मिल, मिलते हैं, क्योंकि इसमें जो है ना बिल्कुल ढके हुए हैं बिल्कुल अंडे। और यदि आपने देखा होगा बहुत सी बार जो है अंडे जो है यहाँ से, यहाँ से जो दो चार अंडे जो यहाँ से साइडों में से मुर्गी बैठी है इस तरफ और अंडे होते हैं इस तरफ, उन्हें जो दो चार अंडों को जो है टेम्परेचर प्रॉपर नहीं मिल पाता, तो उसमें जो है जो हमारा जो हमारे जो रिजल्ट घटता है ना अंडे हैच करने का कि बच्चे नहीं निकले, वो इन कारणों से घटता है। तो ये तरीका बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बेहतरीन है। ये मुर्गी इस समय जो है बहुत अच्छा जो है उन्हें टेम्परेचर और जो है ह्यूमिडिटी जो मैनेज कर रही है, ठीक है। ये तरीका है सही बिठाने का। अंडा एक भी बाहर नहीं होना चाहिए परों से, ठीक है। और जैसे ही ये एक दो दिन में बच्चे निकाल लेगी, 21 दिन के बाद कंप्लीट होने के बाद में, तो मैं इसके दो एक दो अंडा उठाकर जो बच्चे निकल गए सो निकल गए, बाकी अंडे जो बचेंगे तो मैं जो है इस मुर्गी के नीचे रख दूंगा। एक मैंने साइड में यहाँ पर भी एक मुर्गी बिठा रखी है। ये ईंट मैंने इसलिए लगा रखी है चारों तरफ क्योंकि जो है अंडा इधर उधर ना, एक जो है प्रॉपर इसकी फिक्स एक, एक थली है, तो इस वजह से जो है मैं इसे अंडा इधर उधर ना लुढ़के, तो इस वजह से मैंने चारों तरफ एक खड्डा ना खोद के चारों तरफ जो है ईंट लगा दी है, एक गोल गोल बनाकर राउंड राउंड सर्किल। तो जो बच्चे निकलेंगे सो निकलेंगे, उसे मैं मुर्गी को अलग कर दूंगा बच्चों के साथ में, और जो अंडे बचेंगे उसे मैं अंडों को उठाकर इस मुर्गी के नीचे रख दूंगा, ताकि एक दो दिन जो उसे हो सकता है उसे कम टेम्परेचर मिला हो या अंडों के हैच करने में थोड़ा समय हो, तो वो जो है प्रॉपर उसे जो है पूरे दिन उसे समय मिल जाएगा, तो वो एक दो बच्चा हो सके मुझे मिल ही जाए। बहुत सी बात है, होता है ऐसा कि 22 दिन इक्कीस बाईस दिन हो गए और बच्चे नहीं निकले, तो अंडे जो निकल गए सो निकल गए, बाकी अंडे जो हमें फेंकने पड़ जाते हैं। तो ऐसा ना करें आप, एक साइड में दूसरी मुर्गी बिठाएं और उसके बचे हुए अंडे जो हैं इस मुर्गी के नीचे रख दें, ताकि उन्हें जो है बाकी कंप्लीट दिन मिल जाए और एक्स्ट्रा समय मिल जाए अंडे हैच करने के लिए, ठीक है दोस्तों। ये देखो इसने भी जो है बहुत ही अच्छी तरीके से अंडे दाब रखे हैं सगले के सगले। मैं दिखाता हूँ आपको, ये रे, ऐसा ना होना चाहिए कि एक दो अंडा यहाँ पड़ा रहा है उसे जो है टेम्परेचर ना मिला है, ये ठीक तरीके से दाब रखा है इसने।
तो ये है वो मुर्गी जो जो मैंने जो अंडे हैच के लिए अंडों के ऊपर बिठा रखी है अंडे हैच के लिए। तो मैं जो है इसे शाम सुबह जो है खोल देता हूँ, हर रोज़ शाम के टाइम या जो है मैं इसे खोल देता हूँ ताकि ये थोड़ा सा घूमे फिरे, पर मारे और अपना बीट वीट पानी वानी करके निफराम हो जाए, फ्रेश हो जाए। इसमें थोड़ी कमज़ोरी वाली बात नहीं आने की है। तो मैं ये जो है रेत में खेलने का जो फ़ायदा है, ये फ़ायदा इसलिए है क्योंकि जो ये रेत भर रही है अपने परों में, पर झाड़ कर अब बैठ जाएगी अपने अंडों के ऊपर अंडे हैच के लिए, तो उससे हमारे अंडों को मिलेगी ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी का फ़ायदा क्या होता है? ह्यूमिडिटी का फ़ायदा ये होता है, हमारे अंडे का जो सेल होता है, छिलका होता है, उसे ना सख्त कर देगा। और सख्त अंडों है, अंडे हैच के लिए, बच्चे निकालने के लिए ये नहीं है कि टेम्परेचर की ज़रूरत है। टेम्परेचर की ज़रूरत जो है प्रॉपर टेम्परेचर भी चाहिए और ह्यूमिडिटी भी चाहिए। ह्यूमिडिटी में जो है अंडे का जो सेल है, छिलका है, वो सख्त होता हो जाता है। जैसे ही थोड़ा बहुत अंडा क्रैक होता है और बच्चा थोड़ा बहुत जोर लगाएगा और तुरंत जो अंडा जो है वो चटक जाएगा, तिलक जाएगा और बच, अंडा बच्चा जो है वो बाहर निकल जाएगा। तो फिलहाल ये मुर्गी कुड़क है बिल्कुल नेचुरल तरीके से कुड़क है, अपने आप जैसे कि अंडे देने के बाद में जो desi murgi उनका, इनका स्वभाव होता है अंडे देने के बाद में कुड़क होने का, तो ये वो मुर्गी है नेचुरल तरीके से, मैंने ज़बरदस्ती कुड़क नहीं करा है। और मैं बता दूं आपको, मैं इस समय जो इन्हें खाने को दे रहा हूँ, मैं दिखाता हूँ आपको, मैं इस समय कुड़क समय के जो समय जो है मैं इन्हें क्या खाने के लिए दे रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ आपको। तो मैंने जो है इन्हें यहाँ पर दाने गिर रखे थे, ये मक्का और ज्वार और बाजरा, इस तरीके का मैं जो है इसे दे, देता हूँ। और यहाँ अब ये खाना पीने के बाद में थोड़ी बहुत देर जो है ये वहाँ रेत में पर मार रही है। आप जो है इसे थोड़ा सा फ्रेश हो जाए, क्योंकि मुर्गी जो है ना एक जगह बैठी बैठी वो बेचारी अकड़ जाती होएगी, तो इससे थोड़ा सा इसे दिमाग फ्री रहेगा इसका। और रेत भरने के बाद में इससे मिलेगी हमारे अंडों को ह्यूमिडिटी, और जो है हमारे जो बच्चे वो आसानी से क्रैक हो जाएंगे, अंडे क्रैक हो जाएंगे, बच्चे बाहर निकल जाएंगे। ठीक है, अब थोड़ी देर बाद जो है मैं इसे उठाने वाला हूँ। एक बार पानी वानी पीने के बाद में फिर ये दोबारा अंडों के ऊपर जाकर बैठ जाएगी। तो मैंने जो है इसे रेत में से उठा दिया है। मैं चाह रहा हूँ एक बार ये जो है अपने परों को झाड़ दे और दोबारा से पानी पीकर अपने अंडों को जो है दोबारा अंडे हैच के लिए अपनी ड्यूटी पर बैठ जाए, जो इसका काम है अंडे हैच करने का। बस एक बार ये रेत झाड़ देगी, रेत झाड़ते ही मैं इसे दोबारा जो है बिठा दूंगा अंडों के ऊपर। तो दोस्तों इसने जो है धूल झाड़ ली है अपने परों की सारी मिट्टी, और दोबारा मैं इसे जो पानी भी पी लिया है इसने, और मैं बिठाने वाला हूँ इसे दोबारा अंडों के ऊपर। अंडों के ऊपर क्या है, अपना आप जाके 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 जो है बैठ जाएगी, क्योंकि मैंने इसे ट्रेंड अपनी मुर्गियों को मैं ऐसी ट्रेंड कर देता हूँ कि अपना आप दाना पानी खाए और अपना आप जाकर जो है वो बैठ जाए।